हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Dear SHARMA पर। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को सिखाने वाले हैं भाग। अगर आप लोग भाग नहीं कर पाते हैं और करना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यानपूर्वक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे 10 से भाग देना है चौसठ हजार पाँच सौ बत्तीस को। तो यहाँ पे सबसे पहले हम पहली वाली संख्या देखेंगे। तो पहली संख्या यहाँ पे कितनी है? छह। अब हम देखेंगे कि छह बड़ा है या दस। तो यहाँ पे दस बड़ा है, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर हम दो संख्याएं ले लेंगे। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? चौसठ। अब दस का पहाड़ा हम इतनी बार पढ़ेंगे कि चौसठ आ जाए या चौसठ से कम आ जाए, लेकिन चौसठ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए दस का पहाड़ा पढ़ते हैं। दस इक्कम दस, दस दूना बीस, दस तिया तीस, दस चौक चालीस, दस पचे पचास, दस छंग साठ, दस सत्ती सत्तर। तो सत्तर तो चौसठ से ज्यादा हो जाएगा। तो दस का पहाड़ा हम छह बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा? साठ। तो छह हम यहाँ पर लिखेंगे और साठ हम यहाँ पर लिखेंगे। अब चौसठ से साठ को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? चार। अब यहाँ पर दस से चार तो छोटा है, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है। तो ये पांच हम यहाँ पर उतार लेंगे। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? पैंतालीस। अब दस का पहाड़ा हम इतनी बार पढ़ेंगे कि पैंतालीस आ जाए या पैंतालीस से कम आ जाए, लेकिन पैंतालीस से ज्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए दस का पहाड़ा पढ़ते हैं। दस इक्कम दस, दस दूना बीस, दस तिहाई तीस, दस चौक चालीस, दस पचे पचास। तो पचास तो पैंतालीस से ज्यादा हो जाएगा। तो दस का पहाड़ा हम चार बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा? चालीस। तो चार हम यहाँ पर लिखेंगे और चालीस हम यहाँ पर लिखेंगे। अब पैंतालीस से चालीस को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? पाँच। अब यहाँ पर दस से पाँच तो छोटा है, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है। तो ये तीन हम यहाँ पर उतार लेंगे। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? तिरपन। अब दस का पहाड़ा हम इतनी बार पढ़ेंगे कि तिरपन आ जाए या तिरपन से कम आ जाए, लेकिन तिरपन से ज्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए दस का पहाड़ा पढ़ते हैं। दस इक्कम दस, दस दूना बीस, दस तिया तीस, दस चौक चालीस, दस पचे पचास, दस छंग साठ। तो साठ तो तिरपन से ज्यादा हो जाएगा। तो दस का पहाड़ा हम पांच बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा? पचास। तो पांच हम यहाँ पर लिखेंगे और पचास हम यहाँ पर लिखेंगे।
अब तिरपन से पचास को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? तीन। अब यहाँ पर दस से तीन तो छोटा है, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है, तो ये दो हम यहाँ पर उतार लेंगे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? बत्तीस। अब दस का पहाड़ा हम इतनी बार पढ़ेंगे कि बत्तीस आ जाए या बत्तीस से कम आ जाए, लेकिन बत्तीस से ज्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए दस का पहाड़ा पढ़ते हैं। दस इक्कम दस, दस दूना बीस, दस तिहाई तीस, दस चौक चालीस, तो चालीस तो बत्तीस से ज्यादा हो जाएगा, तो दस का पहाड़ा हम तीन बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा? तीस। तो तीन हम यहाँ पर लिखेंगे और तीस हम यहाँ पर लिखेंगे। अब बत्तीस से तीस को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? दो। अब यहाँ पर दस से दो तो छोटा है, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है और यहाँ पे कोई संख्या भाग करने के लिए बची भी नहीं है, तो यही दो हमारा शेषफल हो जाएगा। तो ये भाग हमारी कंप्लीट हो गई। इसी तरीके से हम इस भाग को भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे 20 से भाग देना है तिरपन हजार छह सौ चौबीस को। तो यहाँ पे सबसे पहले हम पहली वाली संख्या देखेंगे। तो पहली संख्या यहाँ पे कितनी है? पाँच। अब हम देखेंगे कि पाँच बड़ा है या बीस, तो यहाँ पे बीस बड़ा है, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है, तो यहाँ पर हम दो संख्याएं ले लेंगे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? तिरपन। अब बीस का पहाड़ा हम इतनी बार पढ़ेंगे कि तिरपन आ जाए या तिरपन से कम आ जाए, लेकिन तिरपन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए बीस का पहाड़ा पढ़ते हैं। बीस इक्कम बीस, बीस दूना चालीस, बीस तिया साठ, तो साठ तो तिरपन से ज़्यादा हो जाएगा, तो बीस का पहाड़ा हम दो बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा? चालीस। तो दो हम यहाँ पर लिखेंगे और चालीस हम यहाँ पर लिखेंगे। अब तिरपन से चालीस को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? तेरह। अब यहाँ पर बीस से तेरह तो छोटा है, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है, तो ये छः हम यहाँ पर उतार लेंगे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? एक सौ छत्तीस। अब बीस का पहाड़ा हम इतनी बार पढ़ेंगे कि एक सौ छत्तीस आ जाए या एक सौ छत्तीस से कम आ जाए, लेकिन एक सौ छत्तीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए बीस का पहाड़ा पढ़ते हैं। बीस इक्कम बीस, बीस दूना चालीस, बीस तिया साठ, बीस चौक अस्सी, बीस पंचे सौ, बीस छक्का एक सौ बीस।
बीस सत्ती एक सौ चालीस। तो 140 तो 136 से ज़्यादा हो जाएगा। तो 20 का पहाड़ा हम छह बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा? 120। तो छह हम यहाँ पर लिखेंगे और 120 हम यहाँ पर लिखेंगे। अब 136 से 120 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? 16। अब यहाँ पर 20 से 16 तो छोटा है तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है तो ये दो हम यहाँ पर उतार लेंगे। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? एक सौ बासठ। अब 20 का पहाड़ा हम इतनी बार पढ़ेंगे कि एक सौ बासठ आ जाए या एक सौ बासठ से कम आ जाए, लेकिन एक सौ बासठ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए 20 का पहाड़ा पढ़ते हैं। बीस इक्कम बीस, बीस दोनों चालीस, बीस तेईस साठ, बीस चौक अस्सी, बीस पंचे सौ, बीस छंग एक सौ बीस, बीस सत्ती एक सौ चालीस, बीस अट्ठी एक सौ साठ, बीस नवा एक सौ अस्सी। तो एक सौ अस्सी तो एक सौ बासठ से ज़्यादा हो जाएगा। तो 20 का पहाड़ा हम आठ बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा? 160। तो आठ हम यहाँ पर लिखेंगे और 160 हम यहाँ पर लिखेंगे। अब एक सौ बासठ से 160 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? दो। अब यहाँ पर 20 से दो तो छोटा है तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है तो ये चार हम यहाँ पर उतार लेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? चौबीस। अब 20 का पहाड़ा हम इतनी बार पढ़ेंगे कि 24 आ जाए या 24 से कम आ जाए, लेकिन 24 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए 20 का पहाड़ा पढ़ते हैं। बीस इक्कम बीस, बीस दूना चालीस, तो चालीस तो चौबीस से ज़्यादा हो जाएगा, तो 20 का पहाड़ा हम एक बार पढ़ेंगे तो एक हम यहाँ पर लिखेंगे और 20 हम यहाँ पर लिखेंगे। अब 24 से 20 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? चार। अब यहाँ पर 20 से 4 तो छोटा है तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या में भाग नहीं किया जाता है और यहाँ पे कोई संख्या भाग देने के लिए बची भी नहीं है, तो यही चार हमारा शेषफल हो जाएगा। अब ये दोनों भागे हमारी कंप्लीट हो गई हैं। आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए thank you दोस्तों।